हेलो दोस्तों, आप सभी का Ugipur Classes में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में कक्षा नौ के half yearly एग्जामिनेशन यानी ardhvaarshik pariksha सब्जेक्ट इंग्लिश के पेपर को देखने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आपका ardhvaarshik एग्जाम हो गया है तब भी आपके वार्षिक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, अगर अभी तक नहीं हुआ है तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको वीडियो पूरा देखना है। इस पेपर का कोड आप देख सकते हैं जी एम जीरो टू है, आपका आप सभी जानते हैं सत्तर नंबर का आपका पेपर होता है। तो चलते हैं प्रश्नों की ओर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं सेक्शन ए से। सेक्शन ए में दिया है कि आपको इस पूरे पैसेज को पढ़ना है, उसके बाद उत्तर देना है। अब चलते हैं पैसेज की ओर, पढ़ते हैं पैसेज में क्या दिया है। पैसेज में दिया है कि Florence Nightingale was born on 15 May 1820 at Florence in Italy. His नहीं, her parents called her after a name of the city where she was born. He ambition यानी उसका लक्ष्य क्या था? He ambition was to be a nurse, so she gave up all the through to marriage and the personal happiness. उसके बाद है thought and marriage and personal happiness. She spend year visiting hospital after hospital day and night, day and night neglected and that all were the completable of the possible. उसके बाद अगला यहाँ पर दिया है कि हाउ एवर, क्या है कि however hard she might be work all day, every night she would take lamp and the move the from the bed, the lady with the lamp, the lady with the lamp, the soldier called her and that the name by which world and the remember, uh, remembered and of the ever since. उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, पूरे पैसेज को अच्छी तरह से पढ़ना है, उसके बाद प्रश्नों का उत्तर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं पहला क्वेश्चन दिया है कि in which city was Nightingale born, यानी नाइटिंगेल बॉर्न ने किस सिटी में जन्म लिया था। तो आप सभी जानते हैं यहाँ पर दिया है कि इनका जन्म फ्लोरेंस में हुआ था। कहाँ पर? फ्लोरेंस में। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन दिया है कि what were the soldiers called her, उन्हें क्या कह के बुलाते हैं? तो the lady with the happiness, the iron lady, the lady with the lamp. तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? सी सही हो जाएगा, the lady with the lamp. उसके बाद है अगला question, she was born 15 मई 18, कितने सन में जन्म लिया था? आप सभी ऊपर देख सकते हैं 1820 में। कब? 1820 में। तो यहाँ पर देख सकते हैं 1820, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। उसके बाद है कि चूज द करेक्ट ऑप्शन, आपको चूज करना है कौन सा सही है। यहाँ पर दिया है कि this car will dot dot soon, तो this car will be bought, will be क्या हो जाएगा? Bought soon, option number A आप सही हो जाएगा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर पचपन दिया कि समोन काल क्या है? समोन काल ए पुलिसमैन, क्या होगा? समोन काल ए पुलिसमैन, तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। उसके बाद अगला दिया है कि सिलेक्ट द करेक्टली वर्ड, यानी कौन सा वर्ड इसमें सही है, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही है, P E R S O V, परसो बिल्कुल सही है।
उसके बाद देखिए सी हैज़ डॉट डॉट, तो सी हैज़ क्या हो जाएगा, गॉन हो जाएगा। She has gone to party, option C सही हो जाएगा। उसके बाद है कि a person who lives on country can not be, आपका ए सही हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है कि रीड द पैसेज, यानी पैसेज को पढ़ना है, उसके आधार पर उत्तर देना है। तो इस पैसेज को आप पूरी तरह से अच्छी तरह से पढ़ लेंगे, उसके बाद उत्तर दे देंगे। तो यहाँ पर देखा क्रिंकली का आपको अर्थ पूछा है, तो क्रिंकली का अर्थ क्या होगा, क्रिंकली का मतलब झुर्रीदार होता है, विथ मेनी फोल्ड, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। उसके बाद who turn of the page and old book, तो इन सभी को आपको पढ़ना है, उसके आधार पर प्रश्नों का उत्तर देना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया कि based on your understanding of the prose lesson choose the correct answer following, यानी आपको अपने प्रोज, अपने बुक से प्रोज को अच्छी तरह से पढ़ना है, उसके आधार पर उत्तर देना है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया कि देख सकते हैं हाउ ओल्ड वाज इलेवन, इसमें से कौन सा सही हो जाएगा, इसका उत्तर आपको बताना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि व्हाट डे, यहाँ पर दिया अगला क्वेश्चन, इसको हल करना है, इन सभी को आपको हल करना अपने प्रोज से। यहाँ पर देख सकते हैं अगला क्वेश्चन दिया को स्टेंजा दिया, स्टेंजा को पढ़ना है। स्टेंजा को पढ़ने के आधार पर आपको पोएट का नाम लिखना है कि इस पाठ को किस पोएट ने लिखा है। और यहाँ पर इन सभी क्वेश्चन को दिया है, इसको इन सभी को अपने बुक के आधार पर इन सभी क्वेश्चनों को हल कर लेंगे। ये भी आपको बुक से मिल जाएगा, ये भी, ये भी, ये सभी क्वेश्चन आपके बुक से, जब आप बुक पढ़ेंगे अच्छी तरह से तभी आपको उत्तर मिलने वाला, नहीं तो नहीं मिलेगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर बाईस नंबर दिया है कि आंसर द एनी क्वेश्चन, आपको इसका आंसर देना है, अस्सी से पचास वर्ड में लिखना है। इस पर क्या लिखना है, any the following of the above word my favourite, answer करना है। यहाँ पर दिया है answer any one of the following in about eighty and sixty word, my favourite hobby and visiting fair, किसी एक पर लिख सकते हैं। उसके बाद rewrite the following changing indirect speech, indirect speech में बदलना है, जिसको आप बदलेंगे ही सेड टू मी, क्या है, ही टोल्ड मी, क्या हो जाएगा, ही टोल्ड मी, तो आई सब्जेक्ट अनुसार तो यहाँ पर ही हो जाएगा, कैन का कुड हो जाएगा, डिफेक्ट का डिफेक्टेड हो जाएगा, यू का मी हो जाएगा, इन स्विमिंग हो जाएगा, डिफेक्टेड हो जाएगा, डिफेक्टेड इसका कर देंगे। उसके बाद अगला दिया है कि आपको इसको पैसिव वॉइस में बदलना है, पैसिव वॉइस में बदलने के तो the war would, the war would, he war would is है तो is being, is being climbed, climbed by her हो जाएगा, क्लाइम्बेड बाई हर हो जाएगा सिंपल इसे। उसके बाद अगला क्वेश्चन पंचुएट दिया है तो इसको पंचुएट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर दिया है अगला कि इलाहाबाद एक पुराना नगर है, इलाहाबाद एक पुराना नगर है तो इसका लिखेंगे इलाहाबाद एंड एशियंट सिटी, क्या करेंगे, इलाहाबाद एंड एशियंट सिटी, इसे प्रयाग के नाम से जाना जाता है तो इसको लिखेंगे it is also known as Prayagraj, it is also known as Prayagraj. उसके बाद वहाँ बहुत सी प्राचीन इमारतें हैं, क्या है, वहाँ बहुत सी प्राचीन और प्रसिद्ध इमारतें हैं, तो देयर आर मेनी फेमस, क्या करेंगे, there are many There are many famous, there are many famous and ancient building, यानी बिल्डिंग इमारतें हैं। उसके बाद संगम के निकट बहुत पुराना किला है, संगम के निकट बहुत पुराना किला है, तो आप कहेंगे कि the fort, the fort near Sangam is very old. उसके बाद है कि अगला दिया है कि यह अशोक द्वारा बनाया गया था, इसे बाद में पूरा अकबर ने किया था। इसको बनाएंगे कि, अ, बाय अकबर, यानी इट वाज, इट वाज क्या हो जाएगा, it was built, it was built by Ashoka, by Ashoka and later यानी बाद में, आ, अकबर कंप्लीटेड, अकबर कंप्लीटेड यानी अकबर ने इसे कंप्लीट किया था। तो इस तरह से आपको मैं फिर से बता दे रहा हूँ कैसे लिखेंगे। इलाहाबाद एक प्राचीन नगर है, तो इसका आप सिंपल लिखेंगे इलाहाबाद एंड एशियंट सिटी। उसके बाद कहा है कि इसे प्रयाग के नाम से भी जाना जाता है, तो it is also known as Prayagraj. उसके बाद कहा है कि यहाँ प्राचीन और प्रसिद्ध इमारतें बहुत सारे, तो आप क्या लिखेंगे, there are many famous old ancient building. उसके बाद यहाँ एक पुराना किला भी स्थित है संगम के पास, तो the fort near Sangam is very old. उसके बाद कहा है कि अशोक द्वारा बनाया गया था, बाद में इसे अकबर ने क्या किया था, पूरा करवाया था, तो इसको कहेंगे कि it was built by Ashoka and later Akbar completed. उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया कि आपको इन सभी का आंसर करना है, इन सभी का दो में से एक का अपना आंसर अच्छी तरह से अपने बुक से लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ पर 25 में से भी इसका आंसर लिखना है अपने बुक से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि राइट द 4 लाइन पोएम लिखना है, किस पर पोएम लिखना है अभी विंड पर। उसके बाद अगला दिया है कि डू नॉट द लाइन, यानी जो लाइन दिया उसको छोड़कर लिखना है। उसके बाद कहा है कि राइट द सेंट्रल आइडिया, दोनों में से आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है, दोनों में से एक का 4 नंबर मिलेगा। उसके बाद 28 नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि आंसर द फॉलोइंग 30 से 40 वर्ड में लिखना है। इन दोनों में से किसी एक पर का, क्या करना है, उत्तर देना है, और यहाँ पर इनमें से किसी एक का उत्तर आपको देना है। इन सभी क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से उत्तर इसका दे देंगे, आप सिंपली तरीके से इसका उत्तर बता सकते हैं और बाकी क्वेश्चन आप अपने बुक से पढ़कर सभी को लगा लेंगे, तभी आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। आई होप फ्रेंड ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।